Hi friends, welcome to another video of cell cycle and checkpoints. Last video में हमने सेल साइकिल के बारे में देखा था, जिसमें इंटरफेज एंड माइटोसिस मियोसिस के बारे में पढ़ा था एंड सम चेक पॉइंट्स देखेंगे देखे थे, जो चेक पॉइंट्स हमारे सेल साइकिल को चेक करते रहते हैं, सही चल रही है कि नहीं, वो सारे चेक पॉइंट्स पढ़े थे। आज हमें पढ़ना है जो है how cell cycle control, means हमारी सेल साइकिल जो है वो कंट्रोल कैसे होती है, चलती कैसे है, रुकती कैसे है। There are two unit which control to cell, uh, to cell cycle. जो सेल साइकिल हमारी कंट्रोल होती है उसके लिए दो यूनिट्स प्रेजेंट होती है हमारी। पहली होती है हमारी साइक्लिन एंड दूसरी यूनिट हमारी सीडीके। जो साइक्लिन है वो रेगुलेटरी यूनिट होती है, मीन्स ये रेगुलेशन करती है सेल साइकिल का, मीन्स ये सेल साइकिल को चलाती है। एंड जो हमारा सीडीके होता है वो कैटालिटिक यूनिट होती है। कैटालिटिक यूनिट होती है act as a protein kinase. Kinase का मीन्स यहाँ पे फॉस्फोराइलेशन होगा एंड डीफॉस्फोराइलेशन होगा। I hope आपको ये प्रोसेस पता होगी, फॉस्फोराइलेशन क्या है एंड डीफॉस्फोराइलेशन क्या है। बहुत ही सिंपल है। फॉस्फोराइलेशन मीन्स फॉस्फेट का ऐड होना एंड डीफॉस्फोराइलेशन मीन्स फॉस्फेट का रिमूव होना। तो जो हमारे दो यूनिट्स हैं वो काम कैसे करती है, CDK and cyclin do start cell cycle for further division. ये दोनों मिलकर ही सेल साइकिल के लिए स्टार्ट स्टार्ट करती हैं आगे की process. CDK do main work for further. CDK जो है इसका मेन वर्क होता है सेल साइकिल के लिए, but CDK activate for work when cyclin protein comes and sorry join to join with CDK. क्या होता है कि ये जो हमारा सीडीके होता है वो इनएक्टिव फेज में रहता है। इसको एक्टिव करने के लिए सीडीके वर्क करे, जब ये एक्टिव होगा तब सेल साइकिल की आगे की प्रोसेस होगी। तो ये एक्टिव कैसे होता है, जब इसमें साइक्लिन आकर बाइंड हो जाता है। तो सीडीके के पास जब साइक्लिन आके बाइंड हो जाएगा तब हमारा एक्टिवेटेड सीडीके हो जाएगा, सीडीके हमारा एक्टिवेट हो जाएगा। ये complex CDK and cyclin complex ही मिलकर सेल की साइकिल को आगे बढ़ाता है। तो ये कॉम्प्लेक्स एक्टिवेट होना बहुत जरूरी है। एंड सीडीके कैसे एक्टिवेट होता है, साइक्लिन के ऐड होने से। ये तो रही हमारी सिंपल बात। अब in every phase there is cyclin and CDK is present to start process further. अब जितनी भी फेजेस होती हैं हमारी सेल साइकिल में, G one phase, G two phase, S phase, M phase, इन सभी फेजेस के अपने अपने सीडीके और साइक्लिन होते हैं। तो जो जी वन में सीडीके एंड साइक्लिन होते हैं उनको कहते हैं G one CDK and G one cyclin. जो जी टू में होते हैं उनको बोलते हैं G two CDK and G two cyclin. जो एस फेज में होते हैं उनको बोलते हैं S CDK, S cyclin. M phase में जो होते हैं उनको बोलते हैं M CDK, M cyclin. तो क्या होता है कि ये जो साइक्लिन है हमने नॉर्मली इनको जी वन जी टू ऐसा बोल दिया, लेकिन ये रियल में सीडीके के नाम होते हैं जो वो देखेंगे हम, साइक्लिन कौन कौन से प्रेजेंट होते हैं वो देखेंगे। तो जो हमारी जी वन फ़ेज़ है, ये देखिएगा यहाँ पे साइक्लिन एंड सीडीके दोनों के कॉम्प्लेक्स लिखे हैं। Means G one cyclin and CDK present होता है, लेकिन इनमें कौन सा साइक्लिन और सीडीके होता है? तो जी वन का जो साइक्लिन होता है वो साइक्लिन डी होता है एंड सीडीके कौन सा प्रेजेंट होता है? सीडीके फोर या फिर सीडीके सिक्स प्रेजेंट होता है। तो cyclin D and C D K four का एक कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट होता है, तब जाके जी वन की प्रोसेस जो है वो साइकिल आगे चलती है। उसके बाद जी वन में या एस फ़ेज़ में जो साइक्लिन एंड सीडीके ऐड होते हैं वो है cyclin E. Mean cyclin E जो है वो जी वन में भी पाया जा सकता है और एस फ़ेज़ में भी हो सकता है। तो साइक्लिन ई एंड जो सीडीके होता है वो सीडीके टू होता है। तो एस फ़ेज़ में या जी वन फ़ेज़ में साइक्लिन ई और सी डी के टू का कॉम्प्लेक्स बनता है, तब जाके साइकिल आगे चलती है। ऐसे ही एस सी डी के में एस फ़ेज़ में मीन्स यहाँ एस फ़ेज़ का एक साइक्लिन ई था, अब एस फ़ेज़ का जो अदर साइक्लिन है या इसको भी मीन्स ये भी प्रेजेंट हो सकता है, ई की जगह पे साइक्लिन ए भी प्रेजेंट हो सकता है। तो जो एस फ़ेज़ का दूसरा साइक्लिन हो सकता है ऑप्शन में वो साइक्लिन ए हो सकता है और सी डी के टू हो सकता है। उसके बाद एम फ़ेज़ में जो C D K and cyclin add होते हैं उसमें साइक्लिन जो होता है वो साइक्लिन बी होता है एंड सी डी के जो होता है वो सी डी के वन होता है। ये हमारे एम फ़ेज़ की। अब एम फ़ेज़ में माइटोटिक फ़ेज़ भी हो सकती है, ये मियोसिस फ़ेज़ भी हो सकती है। यहाँ नीचे लिखा है there are three D cyclins in mammals, cyclin D cyclin D one, D two and D three. जो मैमल्स में डी साइक्लिन होते हैं, जी वन फ़ेज़ वाले डी साइक्लिन, वो तीन टाइप के होते हैं, D one, D two and D three. तो इनमें से मैमल्स में कोई भी यूज हो सकता है या तीनों यूज होते हैं। तो ये हमारे हर फ़ेज़ के हिसाब से हमारे साइक्लिन हमने देख ली है, सीडी की देख ली है, कौन कौन से साइक्लिन यूज होते हैं, कौन कौन से सीडी के यूज होते हैं। ये बस आपके लिए जनरल इंफॉर्मेशन के लिए था, आप इसको याद कर सकते हैं। फिर साइक्लिन सीडी के एक्टिव मैकेनिज्म। अब ये साइक्लिन और सीडी के एक दूसरे को, सीडी के जो है वो साइक्लिन के थ्रू जब ज्वाइन हो जाता है तब एक्टिव होता है, लेकिन इसकी मैकेनिज्म क्या है, ये कैसे आता है साइक्लिन सीडीके के पास और कैसे एक्टिवेट होता है वो देखेंगे। Firstly cyclin comes to add with CDK. जो साइक्लिन है वो सीडी के पास मीन्स जो साइक्लिन है हमारे वो सेल के अंदर इंक्रीज होते हैं, मीन्स इनके बहुत सारे अमाउंट्स जो हैं वो रिलीज होने लगते हैं सीडीके के आसपास सेल्स के ही अंदर साइक्लिन, बहुत सारे साइक्लिन जो है वो रिलीज होने लगते हैं।
तो विथ सीडीके, सीडीके के साथ बाइंड होने and also occur phosphorylation process here. जो सी, जब साइक्लिन रिलीज होते हैं तो यहाँ पे फॉस्फोराइलेशन प्रोसेस भी देखने को मिलती है। अब ये अब जो साइक्लिन सीडीके से ऐड होता है एंड ये जो फॉस्फोराइलेशन की प्रोसेस है ये दोनों एक साथ होती हैं और बहुत जल्दी होती हैं। तो सॉरी सीडीके के पास जब साइक्लिन आ जाता है एंड फॉस्फोराइलेशन प्रोसेस जो होती है वो तीनों एक साथ हो जाती हैं। तो जब सीडीके से साइक्लिन ऐड हुआ, यहाँ पे फॉस्फोराइलेशन प्रोसेस हुई, तो ये जो कॉम्प्लेक्स होता है वो बनता है cyclin CDK complex. The complex will be Cdk cyclin V1 complex. यहाँ पे V1 का मतलब है हमारा फॉस्फेट से। Then to start cell process there will be dephosphorylation and one phosphate removed and activate CD complex. अब क्या होता है मैकेनिज्म में जो आ, हमने CDK एंड साइक्लिन को ऐड किया, उसके बाद जो फॉस्फेट था CDK के अंदर, दो फॉस्फेट या दो फॉस्फोरस प्रेजेंट होते हैं, तो इनमें से क्या है, जब फॉस्फोराइलेशन प्रोसेस हुई तो फॉस्फेट CDK CDK के अंदर ऐड हुए एंड then cyclin के ऐड होने के बाद जब ये कॉम्प्लेक्स बना तो यहाँ पे डीफॉस्फोराइलेशन की प्रोसेस भी स्टार्ट हो जाती है एंड डीफॉस्फोराइलेशन होता है तो इससे एक फॉस्फेट ग्रुप जो है या एक फॉस्फोरस बाहर निकल जाता है, तो बचता है फिर एक ही ग्रुप। तो ये एक ग्रुप जब बचता है तब ये पूरा कॉम्प्लेक्स एक्टिवेट हो जाता है। मतलब टोटल मिला के बात ये है कि जब C D C D K and cyclin add हुए, बीच में फॉस्फोराइलेशन प्रोसेस हुई तो दो फॉस्फेट ग्रुप ऐड हुए, उसके बाद डीफॉस्फोराइलेशन की प्रोसेस हुई तो एक फॉस्फेट रिमूव्ड हो गया, एक फॉस्फेट ग्रुप बचा and CDK cyclin and one phosphate group, इस कॉम्प्लेक्स को हम कहेंगे एक्टिवेट साइक्लिन सीडीके कॉम्प्लेक्स। ये हमारा कॉम्प्लेक्स जो है वो एक्टिवेट हो गया। अब ये आगे जाके डिवीजन या प्रोसेस के लिए तैयार हो जाएगा सेल साइकिल की। उसके बाद अब हमारा एक्टिवेशन होने के बाद हमारी साइकिल ने जो है वो अपना काम किया, ये सेल साइकिल के मटेरियल्स को तैयार किया या जिस उसका जो भी वर्क था उसने आगे सेल डिवीजन के लिए वो काम कर लिया। After done cell processes to stop the Cdk cyclin, अब हमने इनको एक्टिवेट तो कर दिया था, अब ये डीएक्टिवेट कैसे होंगे, प्रोसेस खत्म हो गई, सब हो गया, तो इनकी प्रोसेस कैसे रोकेगी ये दोनों। This process depends on enzyme which tag the cyclin with ubiquitin to make protein rapidly degraded. क्या होता है, जो हमारी सेल साइकिल की प्रोसेस डन हो जाती है तब CDK cyclin की जो है वो स्टॉप, इसकी प्रोसेस को या CDK cyclin को स्टॉप करने की जो प्रोसेस है वो डिपेंड करती है एंजाइम के ऊपर। एक एंजाइम यह साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होता है, ये एंजाइम क्या करता है, टैग करता है Sorry enzyme which tag the cyclin with ubiquitin. Ubiquitin क्या होती है? एक चेन होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स है। यहाँ पे क्या होता है, ये CDK है एंड ये साइक्लिन है। तो एंजाइम का वर्क क्या होता है, एंजाइम क्या, क्या करता है कि यूबिक्विटिन चेन को साइक्लिन के साथ बाइंड कर देता है। ये एंजाइम यहाँ पे इन दोनों को बाइंड करने का काम करता है। जब यूबिक्विटिन चेन एंड साइक्लिन एक दूसरे से बाइंड होंगे तो बाइंड होने के बाद ये जो साइक्लिन है हमारा वो पूरी तरह से रैपिडली डिग्रेडेड हो जाता है, मतलब टूट जाता है, डिस्ट्रॉयड हो जाता है। After degradation of cyclin the CDK will inactivate. अब साइक्लिन ही नहीं है तो CDK क्या होगा, इनएक्टिवेट हो जाता है। तो इस टाइप से क्या होती है, जो प्रोसेस चलना स्टार्ट हुई थी तो कंप्लीट, अ, अपना वर्क करने के बाद ये यूबिक्विटिन चेन के थ्रू साइक्लिन को तोड़ देता है, ये CDK जो है वो वापस से इनएक्टिव फॉर्म में चला जाता है। इस टाइप से कि CDK एंड साइक्लिन की प्रोसेस जो है वो रुक जाती है। उसके बाद हम एक छोटी सी चीज देखेंगे, जो CDK इनहिबिटर प्रोटीन है, CDK इनहिबिटर प्रोटीन का यूज भी इस प्रोसेस मतलब सेल साइकिल के बीच में होता है। अब इसका यूज कहाँ होता है कि जो CDK इनहिबिटर प्रोटीन्स हैं वो इसलिए होते हैं क्योंकि जो CDK एंड साइक्लिन है मान लो वो एक्टिवेट हो गए हैं। अब एक्टिवेट होने के बाद जब पता चला सेल प्रोसेस के थ्रू कि हमारी सेल अभी रेडी नहीं है डिवीजन के लिए या हमारी सेल आगे के प्रोसेस के लिए रेडी नहीं है, तो एक प्रोटीन आता है जिसको बोलते हैं CDK inhibitor protein. This protein work to inhibit CDK cyclin work until cell is ready to division और फॉर अदर प्रोसेस। ये प्रोटीन जो है इनहिबिट करता है CDK एंड साइक्लिन को कि भैया अभी जो है वो प्रोसेस के लिए हमारी सेल तैयार नहीं है, आप दोनों भी रुक जाओ। तो ये जो हमारा कॉम्प्लेक्स है उस पे पी ट्वेंटी सेवन, ये किसी, अ, फेस की एक एक्टिवेट स्टेट है साइक्लिन एंड CDK। मान लो ये एम फेस की साइक्लिन हमारी CDK एक्टिवेट है, एम फेस में ये पी ट्वेंटी सेवन आया CDK इनहिबिटर प्रोटीन, इसने CDK एंड साइक्लिन को बाइंड कर लिया एंड प्रोसेस को रोक दिया। तो ये इनहिबिटर प्रोटीन का काम यही होता है कि जब सेल पूरी तरह से तैयार नहीं होती है डिवीजन के लिए तब ये प्रोटीन आते हैं और CDK cyclin को इनहिबिट कर देते हैं। CDK inhibit protein P twenty seven help to maintain CDK in an inactive state in G one for delaying. ये प्रोसेस जो है वो जी वन के लिए, ये जो, अ, हमारा CDK इनहिबिट प्रोटीन है पी ट्वेंटी सेवन वो जी वन में यूज होता है, जी वन फेज में यूज होता है।
ऐसे ही अदर इनहिबिटर प्रोटीन से कुछ cyclin inhibitor protein P twenty one, P twenty seven, P fifty seven inhibit करते हैं, किसको करते हैं? साइक्लिन ए और सी डी के टू को। ये जो P twenty one, twenty seven and fifty seven है, ये इनहिबिट करते हैं cyclin A and C D K two. इनका कॉम्प्लेक्स जहां भी होगा उनको इनहिबिट करने के लिए ये तीनों प्रोटीन्स आएंगे। और इसके अलावा P sixteen, P fifteen, P eighteen, P nineteen जो इनको इनहिबिट करते हैं वो होते हैं C D K four, C D K six and cyclin D. इन तीनों का कॉम्प्लेक्स या इन दोनों को कॉम्प्लेक्स, साइक्लिन डी का या सी डी के फोर का, या फिर साइक्लिन डी का या सी डी के सिक्स का, इन दोनों का कॉम्प्लेक्स जहां भी होगा वहां पर ये sixteen, fifteen, eighteen and nineteen proteins जो हैं वो इनहिबिट करने के लिए आएंगे इन दोनों के कॉम्प्लेक्स को। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। तो thank you so much for watching this video and I hope you enjoy it. Okay, bye.